दोस्तों, आप सुन रहे हैं the Hound of the Baskervilles. तो आइए सुनते हैं इसका अगला चैप्टर डॉक्टर वॉटसन की डायरी से। अब तक मैंने शुरुआती दिनों में जो रिपोर्ट sherlock holmes को भेजी थी, जिसमें मैंने कुछ विवरण दिए थे, लेकिन अब मैं कहानी के इस मोड़ पर आ गया हूं जहां मुझे मजबूरन ये छोड़नी पड़ रही है। मैं अपनी याददाश्त का भरोसा करते हुए इस वक्त जो डायरी रख रहा था उसकी सहायता लूंगा। मेरी डायरी में लिखे कुछ पल मुझे उन दृश्यों का वर्णन तक पहुंचा देंगे जो मेरी याददाश्त में जमकर रह गए हैं। मैं कल वहां से शुरू करता हूं जिस सुबह हमने फरार कैदी का पीछा अचानक छोड़ दिया था और हमें दलदल पर अजीब अनुभव हुए थे। सोलह अक्टूबर, एक सुस्त और कोहरे वाला दिन। कभी कभी थोड़ी फुहार पड़ रही थी। घर पर घुमड़ते हुए बादल छाए थे जिसमें से दलदल के नीरस घुमाव दिखते हैं। पहाड़ियों के फलक पर चांदी की पतली नसें सी हैं। जब दूर चट्टानों के भीगे हुए पश्चिमी फलक पर रोशनी पड़ती है तो वो चमक उठती हैं। बाहर और अंदर उदासीनता भरी है। रात की एक्साइटमेंट भरी कार्रवाई के बाद जमींदार निराशाजनक प्रतिक्रिया में है। मैं खुद अपने दिल पर एक बोझ महसूस करता हूँ। आने वाले खतरे का डर हर पल बना रहता है। ये और भी भयानक है क्योंकि मैं इसे परिभाषित नहीं कर पाता। क्या इस तरह के डर की भावना का अन्य कोई कारण तो नहीं? उन अनेक क्रम से आने वाली घटनाओं के बारे में हम सोचें जो संकेत करती हैं कि कोई शैतानी छाया हमारे चारों ओर काम कर रही है। हॉल में रहने वाले आखिरी आदमी की मौत परिवार की दंतकथा को इतने सही रूप से पूरा करती है। फिर पास के किसानों की बार बार आने वाली खबरें हैं जो दलदल पर किसी अजीब जानवर के होने को बताती हैं। मैंने खुद दो बार अपने कानों से वो आवाज़ सुनी है जो दूर से आने वाली खूंखार जानवर के भौंकने से मिलती जुलती है। ये असंभव है और विश्वास करने के लायक नहीं है कि ये नेचर के आम नियमों से परे हो। ऐसा कोई खास खूंखार जानवर तो हम नहीं सोच सकते जो ज़मीन पर वास्तविक, जो ज़मीन पर अपने निशान भी छोड़ता हो और वायुमंडल को अपने भौंकने की आवाज़ से भी भर देता हो। स्टेपलेटन ऐसे अंधविश्वास में पड़ सकते हैं और मोर्टिमर भी, लेकिन अगर दुनिया में कोई खूबी है तो वो है मेरा साधारण ज्ञान, जो मुझे ऐसा मानने के लिए ज़रा भी राजी नहीं कर सकता। ऐसा करने का मतलब होगा कि हम उन बेचारे किसानों के स्तर तक गिर जाएं। उनको सिर्फ एक खूंखार जानवर में संतोष नहीं होगा।
उनके बताने के लिए तो उनके मुँह और आँखों से नरक की आग उगलनी चाहिए। होम्स ऐसी बेसिर पैर की बात नहीं सुनेंगे और मैं उनका एजेंट हूँ। परंतु फैक्ट तो फैक्ट ही है। मैंने इस भौंकने की आवाज़ को दलदल पर दो बार सुना है। मान लें कि दलदल पर एक बहुत बड़ा खूंखार जानवर खुला घूमता है तो सब बातें साफ हो जाएँगी। पर ऐसा खूंखार जानवर छिपा कहाँ पड़ा रहेगा? उसको खाना कहाँ से मिलेगा? वो कहाँ से आया? ऐसा कैसे हो सकता है कि उसको किसी ने दिन में नहीं देखा? ये मानना पड़ेगा कि साधारण स्पष्टीकरण से भी वो मुश्किलें खड़ी होती हैं जितनी की दूसरी से। खूंखार जानवर के अलावा हमेशा लंदन में एक मानवीय एजेंट भी था जो टैक्सी में बैठा आदमी था, और वो पत्र भी था जिसने सर हेनरी को दलदल के बारे में सावधान किया था। कम से कम ये तो वास्तविक था, लेकिन ये किसी शुभचिंतक मित्र का काम भी हो सकता था और किसी दुश्मन का भी। वो मित्र या दुश्मन अब कहाँ था, या फिर वो हमारा पीछा करते हुए यहाँ तक आ गया है? क्या वो अजनबी हो सकता था जिसे मैंने पहाड़ी पर देखा था? ये सच है कि मुझे उसकी एक झलक ही मिली थी, लेकिन कई चीज़ें हैं जिनकी मैं कसम खा सकता हूँ। वो उनसे कोई नहीं है जिनको मैंने यहाँ देखा हो। अब मैं सब पहाड़ियों से भी मिल लिया हूँ। उसकी काया स्टेपलेटन से ज़्यादा लंबी थी और फ्रैकलैंड से ज़्यादा पतली। वो शायद बारीमोर हो सकता था, लेकिन उसे तो हम पीछे छोड़ आए थे। मुझे भरोसा है कि वो हमारा पीछा नहीं करेगा। एक अजनबी अभी भी हमारा पीछा कर रहा है, उसी तरह से जैसे लंदन में। हम अभी उससे पीछा नहीं छुड़ा पाए हैं। अगर वो आदमी मेरे हाथ में आ जाता तो हमारी बहुत सी मुश्किलें ख़त्म हो जाती। अब मुझे इस मकसद के लिए अपनी सारी ताकत लगानी चाहिए। मेरी पहली मर्जी तो सर हेनरी को अपनी सारी योजना बताने की हुई। मेरी दूसरी होशियारी की इच्छा यह है कि अपना खेल खुद ही खेलूं और किसी को इसके बारे में कुछ भी ना बताऊँ। सर हेनरी चुपचाप और अनमने हैं। दलदल पर उस आवाज़ ने उनकी नसों को अजीब तरह से झकझोर दिया है। मैं उनकी परेशानियाँ बढ़ाने के लिए कुछ और नहीं बोलूँगा, लेकिन अपना मकसद पूरा करने के लिए मैं ज़रूर कदम उठाऊँगा। आज सुबह नाश्ते के बाद एक छोटी सी घटना हुई। बारीमोर ने सर हेनरी से बात करने के लिए वक्त मांगा और वो अपने स्टडी रूम में कुछ समय तक बंद रहे। मैंने बिलियर्ड रूम में बैठे हुए एक से ज़्यादा बार उनकी ऊँची आवाज़ें सुनी। मुझे पता था कि उनकी बहस का मुद्दा क्या होगा। थोड़ी देर बाद जमींदार ने दरवाज़ा खोला और मुझको बुला लिया। वो बोले, बारीमोर को एक ऑब्जेक्शन है। वो सोचता है कि हमारी ओर से ये सही नहीं था कि हम उसके साले को तंग करते, जबकि उसने अपनी इच्छा से ही उसका राज बताया था।
बावर्ची हमारे सामने सहज अवस्था में खड़ा था, पर बहुत पीला हो रहा था। सर, हो सकता है मैंने ज़्यादा गुस्से में बात की हो। अगर ऐसा है तो मैं माफ़ी चाहूँगा। पर साथ साथ मैं हैरान भी हूँ जब आप दोनों इस सुबह वापस आए और मैंने सुना कि आप सेलेडिन का पीछा कर रहे थे। मेरे बिना कुछ किए ही बेचारे को बहुत संघर्ष करना पड़ रहा था। जमींदार बोले, अगर तुमने अपनी मर्ज़ी से हमें बतलाया होता तो और बात होती। जब तुम्हारे ऊपर दबाव डाला गया तब तुमने बताया। वो किसी हद तक सिर्फ़ तुम्हारी पत्नी ने बताया। तुमसे ये ज़बरदस्ती उगलवाया गया, तुम इसे रोक नहीं पाए। सर हेनरी, आप इसका फ़ायदा नहीं उठा सकते थे। वास्तव में मैंने कोई फ़ायदा नहीं उठाया। वो आदमी सबके लिए खतरा है। दलदल पर बहुत से घर अकेले बसे हैं। वो किसी को छोड़ने वाला आदमी नहीं है। उसकी एक झलक से ही ये दिखलाई देता है। एग्ज़ाम्पल के लिए स्टेपलटन के घर को ही ले लूँ। उनके अलावा उनको बचाने वाला कोई और नहीं। जब तक वो चाबी ताले के अंदर बंद नहीं होता, तब तक कोई महफूज नहीं है। वो किसी के घर में नहीं घुसेगा, इसके लिए मैं वचन देता हूँ, सर। वो इस प्रदेश में किसी और को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। सर हेनरी, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि थोड़े दिनों में ये व्यवस्था पूरी हो जाएगी। वो साउथ अमेरिका के रास्ते पर चला जाएगा। ईश्वर के लिए सर, मैं आपसे विनम्र विनती करता हूँ कि आप पुलिस को यह पता नहीं चलने दीजिए कि वो अभी दलदल में है। उन्होंने वहाँ उसकी खोज छोड़ दी है। वो वहाँ चुपचाप तब तक पड़ा रह सकता है जब तक उसका जहाज़ जाने के लिए तैयार नहीं। अगर आप उसके बारे में कुछ बताएँगे तो मुझे और मेरी पत्नी को मुसीबत में डाल देंगे। इसके लिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि पुलिस को इस बारे में कुछ ना बताएँ। वॉटसन, आपका क्या कहना है? मैंने कंधे उचकाए। अगर वो सुरक्षित देश छोड़ दे तो टैक्स देने वालों पर एक बोझ कम हो जाएगा। लेकिन जाने से पहले अगर उसने किसी को पकड़ लिया तो? सर, वो ऐसा पागलपन नहीं करेगा। जो कुछ चाहिए वो सब हमने उसे दे दिया है। अगर वो अपराध करेगा तो पता चल जाएगा कि वो कहाँ छुपा है। ये सच है, सर हेनरी बोले। ठीक है बारीमोर। भगवान आपका भला करे सर, मैं दिल से आपका आभारी हूँ। अगर वो फिर पकड़ा जाता तो बेचारी मेरी पत्नी मर जाती। मेरा अंदाज़ा है कि हमें एक बड़े गुनाह को शह दे रहे हैं वॉटसन, लेकिन हमने जो कुछ सुना है उसके बाद मुझे नहीं लगता कि मैं उसको ऐसे ही छोड़ दूँगा और इसका अंत हो जाएगा। बारीमोर, ठीक है, अब तुम जा सकते हो। आभार के कुछ शब्द बोलता हुआ वो मुड़ा, थोड़ी देर झिझका, फिर वापस आ गया। सर, आपने हम पर बहुत दया की है। बदले में आपके लिए जो कुछ भी हो सकेगा मैं करना चाहूँगा। सर हेनरी, मुझे मालूम है शायद मुझे ये आपको पहले से ही बता देना चाहिए था, लेकिन मुझे ये न्यायिक जांच के काफ़ी देर बाद पता हुआ। आज तक मैंने किसी आदमी को इसके बारे में एक शब्द भी नहीं फुसफुसाया। ये बेचारे सर चार्लिस की मौत के बारे में है।
जमींदार और मैं, हम दोनों सतर्क हो गए। क्या तुम जानते हो वो कैसे मरे? नहीं सर, मुझे ये नहीं मालूम है। तो फिर क्या? मुझे ये मालूम है कि उस पल वो गेट पर क्यों खड़े थे और वो किसका इंतज़ार कर रहे थे। वो एक औरत से मिलने के लिए खड़े थे। क्या? एक औरत से मिलने के लिए? जी हाँ। मैं आपको नाम नहीं बतला सकता सर, लेकिन आपको उसके नाम के पहले अक्षर बता सकता हूँ। उसके पहले अक्षर थे एल एल। आपको ये कैसे मालूम है बारीमोर? सर हेनरी, उसी सुबह आपके अंकल को एक लेटर मिला था, क्योंकि वो एक समाज सुधारक थे, इसलिए उनके पास बहुत सारे पत्र आते थे। किस्मत से ऐसा हुआ कि उस दिन सिर्फ यही एक लेटर आया, इसलिए मेरा ध्यान इसकी ओर गया। वो अपने दयालु दिल के लिए फेमस थे, इसलिए जिसे कोई विपता आती वो उनकी मदद मांगने आता था। इसलिए मैंने अच्छी तरह से देखा, ये लेटर कुम्बे ट्रेसी से था और किसी औरत के हाथ की लिखाई में था। सही है, फिर? सर, अगर मेरी पत्नी इसके वजह नहीं होती तो मैं इस मामले के बारे में शायद सोचता भी नहीं। कुछ हफ्ते पहले वो सर चार्ल्स का अध्ययन कक्ष साफ कर रही थी। उनकी मौत के बाद किसी ने इसको हाथ नहीं लगाया था। अंगीठी की जाली के पीछे उनको जले हुए लेटर की राख मिली। ज़्यादातर हिस्सा जलकर राख हो गया था, लेकिन एक छोटी चिट जो पन्ने का आखिरी भाग था बचा हुआ था और उस पर लिखा हुआ अभी भी पढ़ा जा सकता था। हालांकि ये काले बैकग्राउंड पर भूरे रंग का था। इसको लेटर समाप्त करने के बाद आखिरी संदेश में जोड़ा गया था। लिखा था, प्लीज़ प्लीज़, क्योंकि आप एक संभ्रांत पुरुष हैं, आप इस पत्र को जला दें और गेट पर दस बजे तक पहुंच जाएं। नीचे सिग्नेचर थे एल एल। क्या तुम्हारे पास वो स्लिप है? नहीं सर, जब हमने उसे निकाला तो वो टूटकर बिखर गई थी। क्या सर चार्ल्स को इसी हैंडराइटिंग के और भी लेटर मिले थे? मैंने उनके लेटर पर कोई ख़ास गौर नहीं किया। अगर वो अकेला नहीं आया होता तो मैं उसको कभी नहीं देखता। और तुमको नहीं मालूम कि ये एल एल कौन है? सर नहीं, आपसे ज़्यादा नहीं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर हम उस युवती के बारे में जान जाएं तो सर चार्ल्स की मौत के बारे में और ज़्यादा जानकारी मिल सकती है। बैरीमोर, मेरी समझ में नहीं आता कि तुम इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी को कैसे छिपा गए। जी सर, इसके तुरंत बाद हमारी अपनी परेशानियां हमारे ऊपर आ गईं। इसके ऊपर इससे ज़्यादा बात यह थी कि हम दोनों को सर चार्ल्स बहुत प्रिय थे। उन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया था और हम वो सब सोच रहे थे कि इस मामले को उछालने से बेचारे मालिक का कुछ भला नहीं होना था, और जब किसी महिला का मामला हो तो और सावधानी बरतनी चाहिए।
आपने सोचा होगा कि उनके अच्छे नाम पर बट्टा लगेगा? जी हाँ, मैंने सोचा इससे कुछ अच्छा होने वाला नहीं है, लेकिन आपने हम पर बहुत दया की है। अगर मैं आपको वो सब कुछ जो मुझे इस मामले में पता है नहीं बतलाता तो मुझे लगता है कि मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। बहुत अच्छा बारीमोर, आप जा सकते हो। जब बावर्ची चला गया तो सर हेनरी मेरी तरफ मुड़े। अच्छा वॉटसन, आप इस नई जानकारी के बारे में क्या सोचते हैं? ऐसा लगता है कि पहले की अपेक्षा आप अंधेरा और बढ़ गया। मैं भी ऐसा ही सोचता हूँ, लेकिन अगर हम एल एल के अस्तित्व के बारे में जान पाते तो इससे सारा मामला साफ हो जाता। वहां तक तो हम पहुंच गए। हम जानते हैं कि किसी के पास फैक्ट है, हमें उन फैक्ट्स का पता लगाना है। आप क्या सोचते हैं, हमें क्या करना चाहिए? होम्स को तुरंत ये सब पता होना चाहिए। इससे उसको वो सुराग मिल जाएगा जिसकी उसको तलाश थी। मेरा ये सोचना बहुत गलत होगा कि ये जानकर भी वो यहाँ नहीं आएंगे। मैं तुरंत अपने रूम में गया और सुबह हुई बातचीत की रिपोर्ट होम्स के लिए तैयार की। मुझे साफ था कि वो आजकल बहुत ज़्यादा व्यस्त थे। बेकर स्ट्रीट के ऑफिस से मुझे जो जवाब मिलते थे वो बहुत कम और छोटे होते थे। जो जानकारी मैंने उनको दी थी उसकी कोई टिप्पणी भी नहीं थी। मेरी विशेष यात्रा को कोई जिक्र भी नहीं था। इसमें हैरानी नहीं थी कि उनका वो धन ऐंठने वाला केस उनकी सारी शक्तियां ले रहा था, लेकिन इस नए फैक्ट के कारण से उनका ध्यान इस ओर ज़रूर ही आकर्षित होगा, नई रुचि पैदा होगी। क्या ही अच्छा होता कि वो यहाँ आते। अक्टूबर सत्रह। आज पूरे दिन पानी बरसता रहा। ईवी की बेल सरसराती रही और छज्जे से पानी टपकता रहा। मैं अंधकारमय वातावरण में ठंडे बिना आश्रय वाले दलदल पर उस अपराधी के बारे में सोच रहा था। उसके अपराध जितने भी रहे हों, पर उसके मुकाबले उसको पीड़ा भी बहुत मिली है। तब मुझे उस दूसरे चेहरे का भी ख्याल आया जिसे मैंने टैक्सी में देखा था, और उसका भी जिसको मैंने उस रात में पहाड़ी पर देखा था। क्या वो भी इस मूसलाधार बरसात में बाहर निकला होगा? अंधेरे में ना दिखाई देने वाला, सतर्क दृष्टि रखने वाला व्यक्ति। शाम को मैंने बरसाती ओढ़ी और गीले दलदल पर निकल गया। हर तरफ काली घटा छाई थी। मेरे चेहरे पर बरसात के थपेड़े पड़ रहे थे। हवा मेरे कानों में सीटी बजा रही थी। अब जो ग्रेट मायर में भटक जाए उनकी भगवान रक्षा करें, क्योंकि ऊपर के पहाड़ी क्षेत्र भी अब दलदली क्षेत्र हो रहे हैं। मैंने उस काली पहाड़ी को पहचान लिया जिस पर मैंने उस एकाकी चौकीदार को देखा था। उसकी दांतेदार चोटी से मैंने सूने ढलानों को देखा। बरसात की झड़ी उस बादामी जमीन पर पड़ रही थी। नीचे गहरे भूरे बादल छाए हुए थे, मानो अभूतपूर्व पहाड़ियों पर भूरी माला पड़ी हो। कोहरे से आधा छिपे हुए बाईं ओर की खाली जगह में बास्करविल्स हॉल की दो मीनारें पेड़ों से ऊपर निकली हुई थीं।
जहाँ तक मैं देख पा रहा था, वो ही मानवीय ज़िंदगी के इकलौते निशान थे। इसके अलावा पहाड़ी की ढलानों पर पुराने जमाने के लोगों की घनी झोपड़ियाँ थीं। वहाँ कहीं भी वो आदमी दिखाई नहीं दे रहा था जिसे मैंने दो रात पहले देखा था। जब मैं वापस चल रहा था तो मुझे डॉक्टर मोर्टिमर, जो अपनी कुत्ता गाड़ी में दलदल की उबड़ खाबड़ रास्ते से जा रहे थे, मुझसे आगे निकले। ये रास्ता फाउल मायर के फार्म हाउस से निकल रहा था। वो हमारे प्रति बहुत सजग थे। शायद ही कोई ऐसा दिन होता हो जब वो हमसे मिलने हॉल पर हमारी खैरियत पूछने नहीं आए हों। वो मुझे मजबूर कर रहे थे कि मैं कुत्ता गाड़ी में बैठ जाऊँ। उन्होंने मुझे मेरे घर तक लिफ्ट दी। वो अपने छोटे कुत्ते स्पैनियल के लापता होने से बहुत परेशान थे। वो दलदल की ओर भटक गया था और फिर कभी वापस नहीं लौटा। मैं जितनी सांत्वना दे सकता था, मैंने दी। मुझे ग्रिम्पिन मायर के टट्टू का ख्याल आया। मुझे नहीं लगता कि वो अब कभी अपने कुत्ते को देख पाएँगे। जब हम उबड़ खाबड़ रास्ते में जाते हुए झटके खा रहे थे, तब मैंने डॉक्टर मोर्टिमर से पूछा, क्या यहाँ आने जाने की दूरी पर कुछ ऐसे लोग रहते हैं जिन्हें आप नहीं जानते? मैं सोचता हूँ शायद ही कोई हो। तब आप मुझे उस औरत का नाम बता सकते हैं जिसके इनिशियल एल एल हों? उन्होंने कुछ देर सोचा, फिर बोले, नहीं। कुछ जिप्सी और मजदूर लोग हैं जिनके बारे में मैं नहीं बतला सकता, लेकिन किसानों में और सभ्य समाज में ऐसा कोई नहीं जिसके पहले अक्षर एल एल हों। थोड़ा रुकने के बाद वो बोले, वहाँ लोरा लेयंस हैं, इसके इनिशियल एल एल हैं, पर वो कुंबे ट्रेसी में रहती है। मैंने पूछा, वो कौन है? वो फ्रैकलैंड की बेटी है। क्या? बूढ़ा सन की फ्रॉकलैंड? सही बोला, उसने एक लेन नाम के आर्टिस्ट से शादी की। वो दलदल पर चित्र बनाता था। वो बदमाश निकला और उसने उसे छोड़ दिया। जहाँ तक मेरे सुनने में आया, दोष एक तरफा नहीं था। इसके पिता ने उसके साथ अपने सभी नाते तोड़ लिए थे, क्योंकि उसने अपने पिता की सहमति से शादी नहीं की थी। इसके अलावा एक दो और कारण भी रहे होंगे। इसलिए पुराने पापी और नए पापी के बीच युवती का बहुत बुरा समय रहा। उसके जीने का साधन क्या है? मैं समझता हूँ कि बूढ़ा फ्रैकलैंड उसे कुछ थोड़ा बहुत धन देता है। ये कुछ ज़्यादा नहीं हो सकती। उसके अपने चक्कर भी बहुत हैं। वे जो कुछ भी छोड़ गया हो, लेकिन हम उसको बदतर होने के लिए नहीं छोड़ सकते। इसकी कहानी सब जगह फैल गई। यहाँ के रहने वालों ने उसके लिए कुछ मदद की, जिससे ये अच्छी ज़िंदगी जी सके।
स्टेपलेटन ने कुछ किया और सर चार्ल्स ने भी किया। मैंने खुद भी कुछ दिया था। मैंने उसे टाइपिंग के काम पर लगा दिया। उन्होंने मेरी पूछताछ का कारण जानना चाहा। मैंने बिना ज़्यादा कुछ बताते हुए उन्हें सेटिस्फाइड कर दिया। किसी को अपने विश्वास में लेने का कोई कारण नहीं। कल मैं खुद कुम्बे ट्रेसी की ओर चला जाऊँगा। अगर मैं इस संदिग्ध इज़्ज़त वाली मिसेज लोरा लियोन से मिला तो रहस्यों की लंबी चेन की एक कड़ी को स्पष्ट करने की ओर एक लंबा कदम ले लूँगा। मैं अवश्य ही सांप की सी अकल विकसित कर रहा हूँ, क्योंकि जब मोर्टिमोर ने मुझे असहज स्थिति में डालने वाला सवाल पूछा तो मैंने उनसे सहज रूप से पूछा कि फ्रॉकलैंड की झोपड़ी किस श्रेणी में आती है। मुझे पूरी यात्रा में सिर्फ़ कपाल विज्ञान ही सुनने को मिला। मैंने sherlock holmes के साथ इतने साल यूँ ही नहीं गुजारे। उस तूफानी और नीरस दिन में सिर्फ़ एक और घटना दर्ज करनी है। ये बारीमोर से हुई अभी मेरी बातचीत के बारे में है। इससे मुझे एक और ज़बरदस्त ताश का पत्ता हाथ में आता हुआ दिखा, जिसे मैं कभी भी चल सकता हूँ। मोर्टिमोर रात के भोजन के लिए रुके। बाद में जमींदार और वो ताश के पत्तों का खेल खेले। बावर्ची मेरी कॉफ़ी लाइब्रेरी में लेकर आया। मुझे उससे कुछ सवाल पूछने का मौका मिल गया। क्या तुम्हारा रिश्तेदार चला गया या वो छुपे रहकर इंतज़ार कर रहा है? सर, मुझे पता नहीं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वो चला गया होगा। वो यहाँ पर मुसीबत के सिवा कुछ नहीं लाया। जब से पिछली बार से मैं उसके लिए खाना छोड़कर आया हूँ, मैंने उससे कुछ नहीं सुना। इसे तीन दिन बीत गए हैं। क्या तुमने उसे देखा था? सर, नहीं। जब मैं वहाँ गया तो खाना वहाँ से गायब था तो वो वहाँ ज़रूर था। सर, अगर किसी दूसरे आदमी ने उसे ले लिया हो तो भी आप ऐसा ही सोचेंगे। मैं कॉफ़ी का कप अपने होठों की आधी दूरी पर लेकर बैठा था और बारीमोर को घूम रहा था। तो तुमको मालूम है वहाँ एक और आदमी है? जी हाँ, दलदल पर एक आदमी और है। तुमने उसे देखा है? जी नहीं। तो तुम कैसे उसे जानते हो? सेल्डन ने मुझे उसके बारे में बताया था। सर, करीब एक या कुछ ज़्यादा सप्ताह पहले सेल्डन ने मुझे उसके बारे में बताया था। वो अभी छुपा हुआ है, लेकिन वो सज़ा याफ्ता नहीं है। मैं ऐसा ही समझ पाया हूँ, सर। मैं आपको साफ साफ बतला दूँ, डॉक्टर वॉटसन, कि मैं ये पसंद नहीं करता। वो बहुत ईमानदारी से अचानक बहुत भाववेश में बोला, बारीमोर सुनो, मुझे इस विषय में कोई रुचि नहीं, लेकिन तुम्हारे मालिक के बारे में है। मैं यहाँ सिर्फ़ उनकी मदद के लिए आया हूँ। बोलो, खुलकर बताओ, तुम क्या पसंद नहीं करते? बारीमोर कुछ पलों के लिए झिझका, मानो उसको जोश में आकर बोलने का अफसोस हो और अपनी भावनाओं को शब्दों में बयान नहीं कर पा रहा। अंत में वो दलदल की खिड़की की ओर, जिस पर बरसात थपेड़े मार रही थी, हाथ चलाते हुए चीखा, ये ये सब कुछ जो चल रहा है, सर, कहीं ना कहीं गहरी गुंडागर्दी चल रही है। मैं उसकी कसम खाता हूँ, अगर सर हेनरी वापस लंदन का रास्ता पकड़ लें तो मुझे ये देखकर बहुत खुशी होगी। लेकिन वो क्या है जिससे तुमको खतरा लगता है? सर चार्लिस की मौत का ध्यान करिए। पोस्टमार्टम करने वालों ने जो भी कुछ कहा, वो बहुत बुरा था। उस रात दलदल पर जो आवाज़ें आई थी, उनका ध्यान करें। सूरज छिपने के बाद पैसा देने से भी कोई आदमी उसको पार नहीं करेगा। बाहर सामने छिपे अजनबी को देखें जो छिपा हुआ निगरानी कर रहा है। वो किस पर निगरानी कर रहा है? इस सब का क्या मतलब है? इस सबसे बास्करविल्स नाम के किसी व्यक्ति का कुछ भी भला नहीं होगा। जिस दिन सर हेनरी के नए नौकर हॉल का काम संभालेंगे, उस दिन से मैं ये सब खुशी से छोड़ दूँगा। मैं बोला, क्या तुम मुझे उस अजनबी के बारे में कुछ और बता सकते हो? सेल्डन ने क्या कहा था? क्या उसने पता किया कि वो कहाँ छिपा है? वो क्या कर रहा है? उसने उसे दो बार देखा है, लेकिन वो एक सुलझा हुआ आदमी है, वो कुछ भी नहीं बताता। पहले उसने सोचा कि वो पुलिस है, लेकिन उसे बाद में पता चला कि कुछ अपना ही चक्कर था। जहाँ तक देख सकते थे, वो एक तरह से बहुत सभ्य पुरुष था, लेकिन वो वहाँ क्या कर रहा था, ये पता नहीं कर पाया। उसने क्या बताया, वो कहाँ रहता है? पहाड़ी के ढलान पर चूने घर में, जहाँ पत्थर की झोपड़ी में पुराने आदमी रहते थे। लेकिन उसके खाने के बारे में क्या? सेल्डन को पता चला कि उसके पास एक छोकरा है जो उसके लिए काम करता है। वो उसे जो कुछ भी चाहिए लाकर देता है। बारीमोर बहुत अच्छा। हम इसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। जब बावर्ची चला गया तो मैं काली खिड़की के पास चला गया। मैंने धुंधले पल्लू से चलते हुए बादलों को और हवा के झकोरों से झूमते पेड़ों की बाहरी रेखा को देखा। घर के अंदर भी ये भयंकर रात थी। दलदल पर पत्थर की झोपड़ी में वह कैसा होगा? उस आदमी के मन में कितनी नफरत होगी जो ऐसे वक्त में ऐसे निर्जन जगह पर छिपने को मजबूर करती होगी, और वो कितना गहरा और विशेष मकसद होगा जिसका कोई ऐसे परीक्षण करेगा। वहाँ दलदल पर उस झोपड़ी में ही उस समस्या का केंद्र बिंदु छिपा है जिसने मुझे इतनी बुरी तरह से परेशान कर रखा है। मैं कसम खाता हूँ कि अब मैं एक और दिन भी बेकार नहीं जाने दूँगा। इस राज की तह तक पहुँचने के लिए मैं वो सब कुछ करूँगा जो एक आदमी कर सकता है। तो कहानी आगे भी जारी रहेगी। बने रहिए मेरे साथ और सुनते रहिए jazbaatonkajahaan वेद जावेद अख्तर। तो आइए सुनते हैं इसका अगला पड़ाव, पहाड़ी पर आदमी।
अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने में देर मत कीजिए, क्योंकि कहानी अभी जारी है। मेरी निजी डायरी से पिछला अध्याय लिखा गया है। मेरी कहानी अक्टूबर 18 तक पहुँच जाती है। इसके बाद ये अजीब घटनाएँ बहुत तेज़ी से अपने भयंकर नतीजे की ओर चल पड़ती हैं। अगले दिनों की घटनाएँ मेरी याद में अमिट होकर गड़ गई हैं। मैं उनको उस समय बनाए गए नोट्स को देखे बिना ही कह सकता हूँ। तो मैं उस दिन के अगले दिन से शुरू करता हूँ, जिस दिन मैंने दो इम्पोर्टेंट फैक्ट पा लिए थे। पहला था कुम्बे ट्रेसी की मिसेस लॉरा लेयन ने सर चार्ल्स बास्करविल्स को एक पत्र लिखा था, जिसमें उन्होंने मुलाकात के लिए वही जगह और वक्त तय किया था जहाँ पर उनकी मौत हुई थी। दूसरा फैक्ट था कि दलदल पर पहाड़ी के ढलान पर पत्थर की झोपड़ी में एक आदमी छिपा था। इन दो फैक्ट को पाने के बाद भी अगर मैं इन अंधेरे फैक्ट्स पर कुछ और रोशनी डालने में नाकामयाब रहा तो या तो मेरी अक्ल की कमी होगी या फिर मेरे साहस की कमी होगी। मुझे ज़मींदार को यह बताने का मौका नहीं मिला जो मैंने मिसेज लेयंस के बारे में एक शाम पहले पता किया था। बहुत देर तक डॉक्टर मॉर्टिमर उनके साथ पत्तों के खेल में जमे रहे। सुबह नाश्ते पर मैंने अपनी खोज के बारे में बतलाया। मैंने उनसे पूछा कि क्या वो मेरे साथ कुम्बे ट्रेसी पर चलेंगे। पहले तो वो जाने के लिए तैयार थे, लेकिन बाद में दोबारा सोचने पर हम दोनों को ऐसा लगा कि अगर मैं वहाँ अकेला जाऊँ तो शायद रिजल्ट कुछ अच्छा निकले। हमारी मुलाकात जितनी ही औपचारिक होगी, जानकारी उतनी ही कम मिलेगी। मैंने अनमने मन से सर हेनरी को पीछे छोड़ दिया और घोड़ा गाड़ी में अकेले ही अपनी नई खोज पर निकल पड़ा। कुम्बे ट्रेसी पहुँचने पर मैंने पर्किंस को घोड़े खोलने के लिए कहा। मैंने उस लेडी के बारे में भी पूछताछ की जिससे मैं सवाल पूछने आया था। मुझे उसका कमरा पता करने में कोई दिक्कत नहीं हुई। कमरा बीच में अच्छी जगह पर था। बिना किसी औपचारिकता के एक नौकरानी ने मुझे अंदर बुला लिया। जैसे ही मैं अंदर घुसा, वो लेडी जो रेमिंगटन टाइपराइटर पर बैठी थी, मेरे स्वागत में एक सुखद मुस्कान देते हुए उठ खड़ी हुई। लेकिन जब मैंने देखा कि मैं एक अजनबी था तो वो दोबारा बैठ गई और उसका चेहरा लटक गया। उसने मेरे आने का कारण पूछा। मिसेस लेयन ने जो पहला इंप्रेशन डाला वो था कि वो बहुत खूबसूरत थी। उनकी आँखों और बाल एक तरह के हल्के भूरे रंग के थे। हालाँकि उनके गालों पर झाइयाँ पड़ी थी, लेकिन उन पर भी गुलाबीपन की आभा झलक रही थी जो पीले गुलाब के अंदर रहता है। मैं दोहराना चाहूँगा कि मेरा इस सब्जेक्ट पर फर्स्ट इंप्रेशन था, लेकिन उसके चेहरे पर दूसरा इंप्रेशन उसकी विवेचना का था। पर चेहरा देखने पर यह तो महसूस होता था कि कुछ ना कुछ गलत तो था। भाव का रूखापन, शायद आंखों में कुछ कठोरपन, होठों का कुछ ढीलापन, इन सबसे उसके चेहरे का पूर्ण सौंदर्य खराब हो रहा था।
पर ये मेरे बात के विचार थे। वर्तमान में तो मुझे सिर्फ़ यही आभास था कि मैं एक सुंदर लेडी के सामने बैठा हूँ। वो मुझसे मेरे आने की वजह पूछ रही थी। तब तक मैं ठीक तरह से समझ नहीं पाया था कि मेरा काम कितना नाजुक था। मैं बोला, मुझे खुशी है कि मैं आपके पिताजी को जानता हूँ। ये एक बेहुदा परिचय था। उसने मुझे इसका एहसास भी कराया। मुझमें और मेरे पिता में कोई नाता नहीं। मुझे उनसे कुछ नहीं चाहिए। उनके दोस्त मेरे मददगार नहीं हैं। मेरे पिता ने मेरी कोई परवाह नहीं की। दिवंगत सर चार्लिस और कुछ अन्य दयालु आदमियों की दया नहीं होती तो मैं भूखों मर जाती। उन्हीं सर चार्लिस के बारे में ही मैं आपसे कुछ बात करने आया हूँ। युवती के चेहरे की झाइयाँ गहरी पड़ गईं। उसने पूछा, मैं उनके बारे में आपको क्या कह सकती हूँ? उसकी उंगलियाँ उसके टाइपराइटर पर बेचैनी से चल रही थीं। आप उनको जानती थीं या नहीं? मैं आपको पहले ही बतला चुकी हूँ कि मैं उनकी दया के लिए बहुत आभारी हूँ। आज जो मैं अपने पैरों पर खड़ी हूँ, वो बहुत हद तक उनकी मदद की वजह से ही है। क्या आप उनसे पत्र व्यवहार करती थीं? लेटर लिखती थीं? लेडी ने जल्दी से ऊपर की ओर देखा। उसकी हल्की भूरी आँखों में गुस्से की एक झलक थी। वो पैनी आवाज़ में बोली, इन सब सवालों का क्या मतलब है? मतलब यह है कि कहीं कोई आम बदनामी ना हो जाए। अच्छा यही है कि मैं उनसे यहाँ पूछूँ, नहीं तो मामला हमारे नियंत्रण से बाहर निकल जाएगा। वो शांत थी। उसका चेहरा पीला पड़ गया। आखिर में उसने बड़ी लापरवाही और बेपरवाह अंदाज में ऊपर देखा। वो बोली, मैं जवाब दूँगी, आपका सवाल क्या है? क्या आपने सर चार्लिस को लेटर लिखा था? मैंने एक दो बार उनकी विनम्रता और उदारता का आभार जताने के लिए उसके बारे में लिखा था। क्या आपके पास उन लेटर्स की डेट्स हैं? नहीं। क्या आप उनसे कभी मिली थी? एक या दो बार, जब वो कुंभी ट्रेसी आए थे तब मिली थी। वो एक रिटायर्ड आदमी थे। वो चुपचाप से मदद करना पसंद करते थे। उसका एडवर्टीजमेंट नहीं करना चाहते थे। लेकिन जब आप उनसे इतना कम मिली और इतना कम लिखा तो उनको आपकी परेशानियों के बारे में इतना कैसे पता चल गया, जैसा कि आपने बतलाया, जिससे कि वो आपकी मदद कर पाए? उसने मेरी मुश्किल को बड़ी जल्दी से हल कर दिया। ऐसे कई लोग थे जो मेरी दुख भरी कहानी जानते थे। उन्होंने साथ मिलकर मेरी मदद की। उनमें से एक थे मिस्टर स्टेपलिटन, जो कि सर चार्लिस के पड़ोसी और उनके ख़ास दोस्त हैं। वो बहुत दयालु थे और उनके ज़रिए सर चार्लिस को मेरे हालात की जानकारी मिली। मुझे पहले से ही पता था कि कई मौक़ों पर सर चार्लिस बास्करविल्स ने स्टेपलिटन को अपना निजी सलाहकार बना लिया था, इसलिए लेडी के बयान में सत्यता थी। मैंने बात आगे जारी रखते हुए पूछा, क्या आपने कभी सर चार्लिस को अपने पास आकर मिलने के लिए लिखा था? मिसेस लियान गुस्से से आग बबूला हो गई। सर, बहुत हो गया, ये एक अनोखा सवाल है। मुझे माफ़ करें मिसेस, लेकिन मैं इसको फिर से दोहराता हूँ। तो मेरा भी जवाब है, कभी नहीं। सर चार्लिस की मौत के दिन भी नहीं। एक ही पल में उसके चेहरे की लालिमा धीमी पड़ गई। मेरे सामने एक मुर्दा सा दिखने वाला चेहरा था। उसके सूखे होंठ नहीं बोलने में असमर्थ थे। ये मैंने सुना नहीं, देखा। ज़रूरी आपकी याददाश्त आपको धोखा दे रही है, मैंने कहा। मैं आपके पत्र का एक टुकड़ा आपको दिखा भी सकता हूँ। ये इस तरह से है। जी हाँ हाँ जी, आप जेंटलमैन हैं। इस लेटर को जला दें और गेट पर दस बजे पहुँच जाएँ। मुझे लगा कि वो बेहोश हो गई, लेकिन वो तुरंत संभल कर बोली, क्या जेंटलमैन जैसी कोई चीज़ नहीं रह गई? आप सर चार्लिस के प्रति अन्याय कर रही हैं। उन्होंने लेटर को जला दिया था, लेकिन कई बार लेटर जलने के बाद भी पढ़ने के लायक रह जाते हैं। अब तुम मानती हो कि तुमने लिखा था? जी हाँ, मैंने लिखा था। शब्दों की धार में अपनी आत्मा उड़ेलती हुई वो बहुत तेज़ी से चिल्लाई, मैंने लिखा था, मैं इनकार क्यों करूँ? मुझे शर्मिंदा होने की कोई वजह नहीं है। मैं चाहती थी कि वो मेरी मदद करें। मुझे भरोसा था कि अगर मेरी मुलाकात होगी तो मदद मिल जाएगी, इसलिए मैंने उनको मिलने के लिए कहा था। लेकिन इतने बजे क्यों? क्योंकि मुझे पता था कि अगले दिन वो सुबह लंदन रवाना हो रहे थे। वो कई महीने दूर रह सकते थे। मेरा वहाँ जल्दी ना पहुँच पाने के कई कारण थे। लेकिन बगीचे में ही मिलना क्यों तय हुआ? घर पर मुलाकात क्यों नहीं? क्या आप सोचते हैं कि एक महिला किसी बैचलर के घर ऐसे समय में अकेली जा सकती है? ठीक है, पर क्या हुआ जब आप वहाँ पहुँची तो? मैं वहाँ गई ही नहीं। मिसेस लेंस, नहीं, मैं अपने ईश्वर की कसम खाती हूँ, मैं कभी नहीं गई। मेरे जाने में कुछ अड़चने आ गईं। वो क्या थी? वो एक निजी मामला है, मैं इसे नहीं बतला सकती। तो आप मानती हैं कि आपने सर चार्ल्स के साथ उस जगह पर पहले से ही तय मुलाकात के बारे में लिखा था जहाँ उनकी मौत हुई, लेकिन आप कहती हैं कि आपकी मुलाकात नहीं हुई? हाँ, यही सच है। मैंने बार बार उससे जरह की, लेकिन मैं उसके आगे नहीं जा सका। मैं इस लंबी और अधूरी मुलाकात के बाद उठा और बोला, मिसेस लेंस, आप एक बड़ी ज़िम्मेदारी ले रही हैं। आप अपने को एक बहुत झूठी स्थिति में डाल रही हैं, क्योंकि आप साफ साफ नहीं बता रही हैं जो आप जानती हैं। अगर मैं पुलिस को मदद के लिए बुलाता हूँ तो आप बड़ी मुश्किल में पड़ जाएँगी। अगर आप निर्दोष हैं, अगर आप निर्दोष हैं तो पहले पहल आपने क्यों नकारा कि आपने सर चार्लिस को लिखा था?
क्योंकि मुझे डर था कि इससे कुछ गलत नतीजे निकाले जा सकते हैं। मैं किसी कलंक में फंस सकती हूँ। आप क्यों इतना दबाव डाल रही थी कि सर चार्ल्स आपके लेटर को जला दें? अगर आपने लेटर पढ़ा होगा तो आप जान जाएँगे। मैंने ये तो नहीं कहा कि मैंने वो लेटर पूरा पढ़ा था। हाँ, आपने इसका कुछ भाग पढ़कर सुनाया था। मैंने बाद में जोड़ा गया संदेश पढ़ा था। जैसे कि मैंने पहले भी बतलाया, लेटर तो जल गया था और वो पढ़ा नहीं जा सकता था। मैं आपसे फिर पूछता हूँ कि आपने इतना दबाव क्यों डाला कि सर चार्ल्स इस लेटर को, जो उनकी मौत के दिन मिला, जला दें? ये एक बहुत निजी मामला है। यही वजह है कि आपको सार्वजनिक जांच से बचना चाहिए। तो फिर मैं बतलाती हूँ, अगर आपने मेरी दुर्भाग्यपूर्ण कहानी सुनी होगी तो आपको पता होगा कि मैंने उतावलेपन में शादी की और उसका अफसोस रहा। ये तो मैंने सुना है। मेरी ज़िंदगी अपने पति से, जिसे मैं नफरत करती हूँ, लगातार परेशान होती रही। कानून उसके पक्ष में है। हर दिन ये पॉसिबिलिटी रहती है कि वो मुझे उसके साथ रहने के लिए मजबूर कर देंगे। इस वक्त जब मैंने ये पत्र सर चार्ल्स को लिखा तो मुझे पता चला कि अगर मैं कुछ रुपए खर्च कर सकूं तो मुझे अपनी आज़ादी पाने की कुछ संभावना थी। इस सब की मेरे लिए बहुत अहमियत थी। दिमागी शांति, खुशी, आत्मसम्मान, सब कुछ। मुझे सर चार्ल्स की उदारता के बारे में पता था। अगर वो मेरे होठों से मेरी कहानी सुनेंगे तो मेरी ज़रूर मदद करेंगे। तो फिर ऐसा क्या हुआ? आप गई क्यों नहीं? क्योंकि इसी बीच मुझे किसी दूसरी जगह से मदद मिल गई थी। तो फिर आपने सर चार्ल्स को क्यों नहीं लिखा और साफ क्यों नहीं किया? मैंने ऐसा करने का विचार किया, लेकिन अगले ही दिन सुबह अखबार में उनकी मौत की खबर मिल गई। महिला की कहानी सच्चाई पर आधारित थी और मेरे सवालों से वो हिलाई नहीं जा सकी। मैं सिर्फ इतना ही पता कर सका था कि उसने वास्तव में अपने पति के विरुद्ध तलाक के लिए औपचारिक कानूनी कार्रवाई दुखद घटना पर या लगभग उसके इर्द गिर्द शुरू भी की या नहीं। अगर वो कार्रवाई असलियत में की गई होती तो ऐसा पॉसिबल नहीं था कि वो ऐसा कहने का दुस्साहस करती कि वो बास्करविल हॉल नहीं गई थी। उसे वहां ले जाने के लिए ज़रूर ही कोई जाल ज़रूरी था। फिर वो वहां से कूम्बे ट्रेसी को सुबह के प्रथम घंटों से पूर्व वापस नहीं आ सकती थी। ऐसा सैर सपाटा गुप्त नहीं रखा जा सकता था। इसलिए संभावना यही थी कि वो जो बोल रही थी वो पूरा नहीं तो आधा सच अवश्य था। मैं निराश और चकित होकर वापस आ गया। फिर एक बार मेरे सामने गतिरोध खड़ा था। मैं जिस भी रास्ते से अपने गंतव्य पर जाने की कोशिश करता, वहीं गतिरोध खड़ा मिलता। मैं उस महिला के चेहरे और हाव भाव के बारे में जितना सोचता, उतना ही मुझे लगता कि मुझसे बहुत कुछ छुपाया जा रहा है। उसका चेहरा इतना पीला क्यों पड़ना चाहिए? वो कुछ कबूल करने में इतना झगड़ती क्यों थी? उससे जबरन कबूल करवाना पड़ा। वो दुर्घटना के वक्त इतनी चुप्पी क्यों साधे हुई थी? इन सब का मतलब इतना सरल नहीं हो सकता था जितना वो मुझे भरोसा दिलाना चाहती थी।
उस वक्त मैं इस दिशा में और आगे नहीं बढ़ सकता था, इसलिए मुझे उस दूसरे सुराग की ओर मुड़ना पड़ा जो मुझे दलदल की पत्थर की झोपड़ियों में मिला था। ये भी एक धुंधली दिशा थी। जब मैं गाड़ी में चल रहा था, तब मैंने देखा कि पहाड़ी दर पहाड़ी ऐतिहासिक मनुष्यों के सुराग मिल रहे थे। बैरीमोर का संकेत सिर्फ़ यही था कि वो अजनबी इन पुरानी झोपड़ियों में से ही एक में था और ऐसी सैकड़ों झोपड़ियाँ दलदल की लंबाई और चौड़ाई में बिखरी पड़ी थीं। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस मुझे रास्ता दिखा रहा था। उसी ने मुझे ब्लैक टोर की चोटी पर खड़े हुए उस आदमी को दिखलाया था। वही मेरी खोज का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। जब तक मुझे सही झोपड़ी ना मिल जाए, तब तक मुझे वहाँ हर झोपड़ी की छानबीन करनी चाहिए। अगर वो आदमी अंदर हुआ तो रिवॉल्वर दिखाकर उसके मुँह से पता करूँगा कि वो कौन है और हमसे क्यों इतने दिन से छिपा है। वो रिजेंट स्ट्रीट की भीड़ में तो हमें चकमा दे सकता था, लेकिन यहाँ वीरान दलदल पर हमें उलझना आसान नहीं। अगर वो झोपड़ी मुझे मिल जाती है और अगर उसमें रहने वाला अंदर नहीं होता तो चौकसी कितनी लंबी भी क्यों ना हो, जब तक वो लौट कर नहीं आता तब तक मैं वहीं ठहरूँगा। लंदन में होम्स उसे पकड़ नहीं पाए थे। मेरी ये एक सचमुच जीत होगी। मेरे मास्टर विफल हुए थे, लेकिन मैं उसे खोज निकालूँगा। इस खोज में मेरा भाग्य मेरे विपरीत था, लेकिन अंत में अब मेरी सहायता कर रहा था। इस सौभाग्य का दूत मिस्टर फ्रॉकलैंड के अलावा और कोई नहीं था। मैं जिस सड़क पर जा रहा था, वो अपने बगीचे के गेट पर खड़े थे, जो सड़क पर ही खुलती थी। उनकी मूछें भूरी थी और चेहरा लाल। अपनी चिर परिचित मुस्कुराहट के साथ चिल्लाए, डॉक्टर वॉटसन, आपका दिन शुभ हो। असलियत में अब आपको अपने घोड़ों को आराम देना चाहिए। अंदर आइए, मेरे साथ एक जाम लीजिए और मुझे शाबाशी दीजिए। जब से मैंने उनके अपनी बेटी के प्रति व्यवहार के बारे में सुना, मेरे मन में उनसे दोस्ती करने का कोई भाव नहीं था। मैं घोड़ा गाड़ी और पार्किंस को घर वापस भेजना चाहता था। मौका भी अच्छा था। मैं गाड़ी से उतर गया। सर हेनरी को संदेश भेज दिया कि मैं पैदल चलकर डिनर के वक्त तक पहुँच जाऊँगा। उसके बाद मैं फ्रॉकलैंड के साथ उनके डाइनिंग रूम में पहुँच गया। सर, मेरे लिए ये बहुत बड़ा दिन है। मेरी ज़िंदगी का सबसे खुशी का दिन। वो बहुत बार रुक कर दबी हुई हँसी में बोले, मैंने दो वृत्तांत पाए हैं। इस प्रदेश में मैं सिखाना चाहता हूँ कि नियम तो नियम है और यहाँ एक आदमी ऐसा है जो उनको लागू करने में डरता नहीं है। इनके सामने के दरवाजे के सौ गज के अंदर ही मिडिल्टन पार्क के बीचों बीच से जाने के रास्ते का अधिकार लागू करवा दिया है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? हम इन अमीरों को सिखा देंगे कि वो आम आदमी के अधिकारों का हनन नहीं कर सकते। हम उनकी घेराबंदी करेंगे। मैंने इस जंगल को बंद करा दिया है, जहाँ फर्न वर्दी लोग पिकनिक मनाया करते थे।
ये राक्षसी लोग सोचते थे कि जायदाद के कोई अधिकार नहीं होते, वो जहाँ मन हो वहाँ कागज़ और बोतल फेंक सकते हैं। दोनों मुकदमे निश्चित हो गए, डॉक्टर वॉटसन और दोनों मेरे पक्ष में गए। सर जॉन मोरलैंड के अतिक्रमण केस के बाद मेरा ऐसा दिन नहीं आया, क्योंकि वो अपने ही खरगोशों के बाड़े में शिकार करते थे। लेकिन आपने ये किया कैसे? सर, इसे किताबों में पढ़िए, आपको पढ़ने में खुशी मिलेगी। फ्रॉकलैंड बनाम मोरलैंड, क्वींस बेंच के कोर्ट से मुझे 200 पाउंड खर्च करने पड़े, लेकिन मैंने अपना फैसला पा लिया। क्या आपका इससे कुछ भला हुआ? सर, कुछ भी नहीं, ज़रा भी नहीं। मैं गर्व के साथ कहता हूँ कि मुझे इस मामले में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। मैं सिर्फ जनता के भले के लिए काम करता हूँ। उदाहरण के तौर पर फर्नवर्दी के लोग आज रात को मेरा पुतला जलाएंगे। जब पिछली बार उन्होंने ऐसा किया था तो मैंने पुलिस से शिकायत की थी कि उसे ऐसे निंदनीय प्रदर्शन को रोकना चाहिए। प्रदेश की पुलिस बड़ी दुर्दशा में है सर। इसने मुझे वो सुरक्षा नहीं दी है जो मुझे मिलनी चाहिए। जनता के सामने फ्रॉकलैंड बनाम रेजिनी का मुकदमा सामने आएगा। मैंने उन्हें समझाया कि वो मेरे प्रति इस व्यवहार पर पछतावा करेंगे। मेरा बोला हुआ सच हो गया है। ऐसा कैसे? मैंने पूछा। बंदे ने बहुत जानकार व्यक्ति का भाव दिखाते हुए कहा, क्योंकि मैं उन्हें ये बतला सकता हूँ जो वो सुनने के लिए बिल्कुल बेताब हो रहे हैं, लेकिन मुझे उन बदमाशों की मदद करने के लिए कुछ भी प्रेरित नहीं करेगा। मैं किसी बहाने की तलाश में था जिससे मैं उस गप्पी से छुटकारा पा सकूं, लेकिन अब मुझे उसे गौर से सुनने की इच्छा थी। मैंने इस पुराने पापी के बहुत से रूप देखे थे और समझ में आ रहा था कि किसी अभिरुचि का प्रबल संकेत इसके आत्मविश्वास को अवश्य रोकेगा। मैंने बड़े सीधे भाव से कहा, किसी अवैध शिकार का मुकदमा? बेशक। हाँ हाँ मेरे बच्चे, उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट मामला दलदल पर अपराधी के बारे में क्या है? मैंने शुरू किया। मैंने कहा, आपके कहने का मतलब ये तो नहीं कि आपको मालूम है कि वो कहाँ है? मैं ठीक तरह से ये तो नहीं जानता कि वो कहाँ है, लेकिन मैं पुलिस की मदद ज़रूर कर सकता हूँ जिससे वो उनके हाथ में आ जाए। क्या आपके ख्याल में ये कभी नहीं आया कि सबसे आसान तरीका उसे पकड़ने का यह है कि उसका खाना कहाँ से आ रहा है और इससे उस तक पहुँच जाएं? वो बेचैनी के साथ अवश्य ही सच्चाई तक पहुँचने वाले थे। मैंने कहा, कोई शक नहीं, लेकिन आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो कहीं दलदल पर ही है? मैं ये इसलिए जानता हूँ क्योंकि मैंने अपनी आंखों से खुद उसके संदेशवाहक को उसका खाना ले जाते देखा है। बारीमोर के लिए मेरा दिल बैठ गया। इस बहुत व्यस्त और ईर्ष्यालु व्यक्ति के प्रभाव में रहना एक बहुत गंभीर बात थी, लेकिन उसके अगले बयान ने मेरे दिल का बोझ हल्का कर दिया।
आपको जानकर हैरानी होगी कि उसका खाना एक लड़का लेकर जाता है। मैं हर दिन छत से दूरबीन से उसे देखता हूँ। वो निश्चित समय पर निश्चित रास्ते से गुजरता है। वो उस अपराधी के अलावा और कहाँ जा सकता है? ये वास्तव में ही मेरा भाग्य था, लेकिन मैंने उत्सुकता के सभी भावों को व्यक्त होने से रोक दिया। एक लड़का, बारीबोर ने कहा था कि उस अज्ञात आदमी का खाना एक लड़का लेके जाता है। संयोग से फ्रॉकलैंड हमारे अज्ञात रास्ते से टकरा गया था, न कि अपराधी से। अगर मुझे उसकी सूचना मिल जाए तो मेरी लंबी और दुष्कर खोज आसान हो जाएगी। लेकिन अविश्वास और उदासीनता ही निश्चित तौर पर मेरे तुरुप के पत्ते थे। मैं कहना चाहूँगा कि ये संभव था कि दलदल पर रहने वाले चरवाहे का बेटा अपने पिता के लिए रात का खाना लेकर जाता है। कुछ भी विरोध न होने से बूढ़ा निरंकुश व्यक्ति आग उगलने लगा। द्वेष भाव से उनकी आँखों ने मुझे देखा। उनकी सफ़ेद मूछें किसी गुस्साई बिल्ली की मूछों की तरह चमक रही थीं। सर, सच है, वो बाहर फैले चौड़े दलदल की ओर इशारा करते हुए बोले, क्या वहाँ सामने आपको वो काली पहाड़ी दिखती है? ये दलदल की सबसे पथरीली जगह है। अच्छा, क्या आपको वो नीची पहाड़ी जो कांटेदार झाड़ियों से लदी हुई है वो दिख रही है? क्या ऐसी जगह में कोई गडरिया रहेगा? आपका सुझाव सर बहुत बेतुका है। मैंने नम्रतापूर्वक जवाब दिया कि मैंने बिना सब तथ्यों को जाने ही बोल दिया। मेरे आत्मसमर्पण से वो खुश हो गए। उनका विश्वास मेरे लिए बढ़ गया। सर, आप जानते हैं कि मैं कोई धारणा बनाने से पहले उसकी अच्छी पृष्ठभूमि तैयार कर लेता हूँ। मैंने उस लड़के को बार बार अपने बंडल के साथ देखा है। दिन में एक बार, कभी कभी दिन में दो बार भी मैंने उसे देखा। जरा रुकें डॉक्टर वॉटसन, क्या मेरी आँखें मुझे धोखा दे रही हैं या पहाड़ी पर इस वक्त कोई चीज़ चल रही है? वो कई मील दूर था, लेकिन मैं हल्के भूरे रंग की पृष्ठभूमि में एक काला बिंदु साफ साफ देख रहा था। सर आइए, फ्रॉकलैंड ने छत पर जाते हुए पुकारा, आप अपनी आँखों से देखेंगे तो खुद फैसला कर लेंगे। घर की छत पर सपाट जगह पर एक टेलीस्कोप तिपाई पर रखा था। फ्रॉकलैंड ने अपनी आँखों को उसके ऊपर जमा लिया और बड़े संतोष से पुकारा, डॉक्टर वॉटसन जल्दी करें, नहीं तो वो पहाड़ी को पार कर जाएगा। सचमुच अवश्य वहाँ एक लावारिस छोटा छोकरा अपने कंधों पर एक पुलिंदा लिए हुए पहाड़ पर चढ़ रहा था। जब वो पहाड़ की चोटी पर पहुँच गया तब उसकी काया से हल्के नीले आकाश के नीचे फटे पुराने कपड़े वाले गंवार की आकृति की झलक मिली। वो अपने चारों ओर चोर की तरह छिपकर देखते हुए चल रहा था, मानो उसे पीछा करने वालों का डर हो। तब वो पहाड़ों पर गायब हो गया। अच्छा, तो मैं सही हूँ? जरूर ही, जरूर ही वो लड़का किसी की मदद कर रहा है।
और वो क्या हो सकता है, वो प्रदेश का तो एक मामूली सिपाही भी मालूम कर सकता है, लेकिन वो मुझसे एक शब्द भी नहीं सुन पाएंगे। और डॉक्टर वॉटसन, मैं आपको भी इस गोपनीयता में शामिल करता हूँ। आप समझते हैं ना, एक भी शब्द नहीं बोलना है। जैसा आप चाहें। उन्होंने मेरे साथ बहुत ही शर्मनाक शर्मनाक व्यवहार किया है। जब फ्रॉकलैंड बनाम रेजिना मुकदमे में तथ्य उजागर हुए तो मैंने ये सोचा कि प्रदेश में रोष की एक लहर दौड़ जाएगी। पुलिस की मदद करने के लिए आप वो मुझे प्रेरित नहीं करेगा। मेरी परवाह न करते हुए इन बदमाशों ने मेरे पुतले को डंडे में लटकाकर फूंका। ज़रूर ही आप नहीं जा रहे हैं। आप इस महान मौके पर इस बोतल को खाली करने में मेरी मदद करेंगे। मैंने उनके तमाम लालचों को सहा और उनके मेरे साथ घर तक चलने के इरादे को रोका। जब तक उनकी निगाहें मुझ पर थीं, मैं सड़क पर रहा, पर बाद में मैं दलदल की ओर चल पड़ा। मैं उस तरफ निकल पड़ा जहां पथरीली पहाड़ियों से वो छोकरा गायब हो गया था। सब कुछ मेरे पक्ष में चल रहा था। मैंने कसम खाई कि इस अशुभ अवसर को जो भाग्य ने मेरी झोली में डाला था, उसे मैं आज अपनी ऊर्जा या दृढ़ता की कमी से नहीं जाने दूंगा। जब मैं पहाड़ी की चोटी पर पहुंचा तो सूरज पहले ही डूबने लगा था। मेरे नीचे लंबे ढलान पर एक तरफ तो सुनहले हरे और दूसरी तरफ भूरी छाया वाले बादल छा रहे थे। दूर क्षितिज रेखा पर नीचे धुंध छाई हुई थी। वहां से बेलीवर और विक्सन टोर की शानदार आकृतियां उभर रही थीं। खुले चौड़े फैलाव में कोई आवाज या गति नहीं थी। एक बड़ी भूरी चिड़िया, शायद गुलिया जल पक्षी, अकेला नीले आकाश में घूम रहा था। आसमान के विशाल चपाकार में और नीचे रेगिस्तान के बीच वो और मैं सिर्फ दो जीव ही थे। उजाड़ दृश्य, अकेलेपन का आभास, रहस्य और काम पूरा करने की लालसा सब मिलकर मेरे दिल में कंपन पैदा कर रहे थे। लड़का कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था, परंतु नीचे पहाड़ी में गोलाकार जगह में पुरानी पत्थर की झोपड़ियां थीं। उनके बीच में एक पर छत बची थी जो लोगों को मौसम से बचाने का काम कर रही थी। जब मैंने उसे देखा तो मेरा दिल लपका। यही वो मांद होगी जिसमें बैठकर वो अजनबी छिपकर इंतजार करता होगा। अंततः मेरे पैर उसके दहलीज पर थे। उसका रहस्य मेरी पकड़ में था। जिस तरह सावधानी से स्टेपलटन एक बैठी हुई तितली के पास अपने जाल को पकड़ते हुए पहुंचते हैं, मैं उसी तरह झोपड़ी के पास पहुंचा। मैं संतुष्ट था कि ये जगह वास्तव में रिहाइश के लिए प्रयोग की जाती थी। एक अस्पष्ट रास्ता गोल शिलाखंडों से गुजरता हुआ एक खुली जगह में पहुंच रहा था, जो दरवाजे का काम कर रहा था। अंदर सब शांत था। शायद अजनबी वहां छिपा बैठा हो या फिर शिकार की खोज में दलदल पर हो। जोखिम की संभावनाओं से मेरी नसों में झुनझुनी हो रही थी।
सिगरेट के टुकड़े को एक तरफ़ फेंकते हुए मैंने रिवॉल्वर को कस के पकड़ा और घोड़े पर हाथ रख लिया। तेज़ी से चलते हुए दरवाजे तक पहुँचा, अंदर झांका, जगह खाली थी। वहाँ इसके बहुत से संकेत थे कि मैं व्यर्थ ही झूठी गंध का पीछा नहीं कर रहा था। ये वही जगह थी जहाँ वो आदमी रह रहा था। उस चट्टान पर जहाँ कभी कोई जंगली आदमी सोया होगा, वहाँ एक वाटरप्रूफ पन्नी के अंदर कुछ कंबल तय करके रखे हुए थे। आग की राख एक अंगीठी की जाली पर ढेर की गई थी। पास में ही खाना बनाने के कुछ बर्तन पड़े थे। पानी से आधी भरी बाल्टी भी थी। खाली टिन के डिब्बों के ढेर से ज़ाहिर था कि वो जगह काफ़ी वक्त से इस्तेमाल की जा रही थी। जब मेरी आँखें छनती हुई रोशनी में अभ्यस्त हो गईं तो मुझे एक मग्गा और आधी भरी हुई शराब की बोतल एक कोने में पड़ी दिखाई दी। झोपड़ी के बीच पड़ा हुआ सपाट पत्थर मेज का काम कर रहा था। उसके ऊपर कपड़े की एक पोटली रखी हुई थी। ज़रूर ये वही कपड़े का बंडल था जो मैंने टेलीस्कोप से उस छोकरे के कंधे पर देखा था। उसके अंदर साबुत डबल रोटी, टीन में बंद मांस और दो टीन आड़ू थे। सब देखने के बाद मैंने जब इन्हें अलग जगह पर रखना चाहा तो मेरा दिल धक रह गया। उसके नीचे एक कागज़ था जिस पर कुछ लिखा था। मैंने उसे ऊपर उठाया। पेंसिल से कुछ घसीटा हुआ था। जो मैंने पढ़ा वो ये था, डॉक्टर वॉटसन कुम्बे ट्रेसी गए हुए हैं। एक मिनट के लिए मैं वहाँ खड़ा रह गया। पेपर मेरे हाथ में था। मैं उसे मुंह तोड़ जवाब देने के बारे में सोच रहा था। तो ये मैं ही था, न कि सर हेनरी, जिसे गुप्त अजनबी चकमा दे रहा था। वो खुद मेरा पीछा नहीं कर रहा था। उसने एक एजेंट शायद उस छोकरे को मेरे पीछे लगा दिया था। ये उसकी रिपोर्ट थी। दलदल पर मेरे आने के बाद शायद ही कोई मेरा ऐसा कदम था जिसका पीछा नहीं किया गया या दोहराया नहीं गया। मुझे एक अदृश्य ताकत का एहसास हमेशा बना हुआ था। बहुत बुद्धि और बारीकी से एक जाल हमारे चारों ओर फैलाया गया था। हमको ये इतने हल्के से पकड़े हुए था कि सिर्फ सर्वोच्च पलों में ही यह आभास हो पाता था कि हम इसके बारीक जाल में वास्तव में फंसे हैं। अगर वहाँ एक रिपोर्ट थी तो और भी हो सकती थी। इसलिए मैं झोपड़ी में चारों ओर देखने लगा, लेकिन वहाँ इस तरह की किसी चीज़ का कोई नामो निशान नहीं था। मैं वहाँ ऐसा कोई संकेत नहीं ढूंढ सका जो इस जगह पर रहने वाले व्यक्ति के चरित्र और उद्देश्य को दर्शा सकता। बस यही ज़ाहिर होता था कि वो सादा आदतों का और जीवन के सुखों की परवाह ना करने वाला आदमी था। जब मैंने घोर बरसात के बारे में सोचा और टूटी हुई छत देखी तो समझ में आया कि उसका उद्देश्य कितना मज़बूत और अखंड होगा, जिसकी वजह से वो ऐसी असहाय जगह में रह रहा है। क्या वो हमारा असाध्य दुश्मन था या किस्मत से हमारा रक्षक दूत? मैंने कसम खाई कि जब तक मैं पता नहीं चला लूँगा, मैं झोपड़ी नहीं छोड़ूँगा।
बाहर सूरज नीचे डूब रहा था। पश्चिम दिशा गहरे लाल और सुनहरे रंग से चमक रही थी। ग्रेट ग्रिम्पिन माइन के बीच में ही बने पोखरों में इसका प्रतिबिंब लाल धब्बों की तरह दिख रहा था। बास्करविल्स हॉल की दो मीनारें दिख रही थीं। दूर धुंधला धुआँ ग्रिम्पिन ग्राम की पहचान बता रहा था। पहाड़ों के पीछे इन दोनों के बीच में स्टेपलेटन्स का घर मौजूद था। शाम के सुहले प्रकाश में सब मधुर, सुहावना और शांत लग रहा था। लेकिन जब मैंने वहां निगाह डाली तो मेरी आत्मा प्रकृति की इस शांति को ग्रहण नहीं कर पा रही थी। वो हर पल आने वाले पलों की अनिश्चितता और घोर भय से कांप रही थी। मैं झोपड़ी के बीच अंधेरे में बैठा था और उदास शांति के साथ इसमें रहने वाले के आने की राह देख रहा था। आखिर में एक आहट सुनाई दी। वहीं दूर जूते के पत्थर पर पड़ने से जोर से टन-टन हुई। एक के बाद एक, और पास और पास। मैं अंधेरे कोने में सिमट गया। मैंने जेब में पिस्तौल तैयार की। मैंने फैसला किया कि मैं तब तक नहीं दिखूंगा जब तक कि अजनबी दिखाई नहीं पड़ता। एक लंबा विराम।
Sherlock Holmes की अगर आपने पहली स्टोरी अभी तक नहीं सुनी है तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, उसको ज़रूर सुनिएगा।
तो आगे की कहानी में क्या हुआ ये जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाले एपिसोड की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अलविदा।